आज का ट्यूटोरियल वीडियो एक तरह से मैं आपको ये नहीं सिखाने वाली हूँ कि आपको क्या करना चाहिए। मैं आपको बताने वाली हूँ कि एक ड्राइंग में क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और कौन से मिस्टेक्स आप कर सकते हैं। सो uh, मैं इस ड्राइंग की तरफ आपका अटेंशन लाना चाहूँगी। सो, आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे ब्लैक में वाटर मिक्स करके uh, ये जो है इस ड्रेस को कर रही हूँ। और यहाँ पर एक ब्लेज़र है जो कि ब्लैक कलर में है, पैंट जो है ब्लैक कलर में है और एक ब्रालेट है जो कि ब्लैक कलर में है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो ये है कि पहले जो मैं कलर डाल रही हूँ बिल्कुल पैची है आ, और मैं इसमें वाटर कलर में पानी मिक्स करके इसको लाइट शेड देने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये पहला प्रॉब्लम है यहाँ पर। अगर आपको लाइट ग्रे बनाना है तो सही तरीका ये है, अगर आपको ब्लैक को लाइट दिखाना है तो आप लाइट ग्रे का इस्तेमाल कीजिए जो कि आपको वाइट और यहाँ पर थोड़ा सा ब्लैक मिक्स करके मुझे ग्रे बनाना चाहिए था और उसको बिना पैच के मुझे कलर करना चाहिए था। तो ये पहली गलती है इस ड्राइंग की। दूसरी गलती ये है because of the first colour, मतलब जो मैंने ब्लैक यूज़ किया है और जिस तरीके से मैंने यूज़ किया है, इसकी वजह से अब मैं कोई सा भी फोल्ड जो यहाँ पे मैं कर रही हूँ वो आपको विजिबली नज़र नहीं आ रहा है। सो, सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है जब आपका बेस टोन और आपका जो उस पर जो टॉप में जो आप कलर यूज़ कर रहे हैं अगर दोनों सेम होता है तो इस तरह की प्रॉब्लम फेस करते हैं। So to avoid this kind of mistake is very important कि आप बेस कलर को डिफ्रेंशिएट करें जो आप ऊपर टॉप लेयर पे जो कलर दे रहे हैं। और जो ब्रालेट आप देख रहे हैं मैंने इसको पेन से किया है, सो इसमें एक ही अच्छा पार्ट है, ये फेस पूरा अच्छा लुक आया है। और जो ब्रालेट है जिस तरह से मैंने इसमें नेट कलर किया है पेन का यूज़ करके जिस तरह से डिज़ाइन शो किया है वही इसका एक अच्छा पार्ट है। बाकी आप जो है बहुत फ्लैट हो गई है ड्राइंग, तो प्लीज़ अवॉइड। आपका बेस कलर हमेशा अलग होना चाहिए, आपका जो फोल्ड दिखाने का कलर है और बाकी कलर से एक शेड लाइटर या एक शेड डार्कर होना चाहिए, बल्कि दो शेड लाइटर और दो शेड डार्कर होना चाहिए। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप कम से कम पैच हो। आप देख सकते हैं ये ड्राइंग बहुत बड़ी है और इसमें बहुत सारा पैच है इस ड्राइंग के अंदर। मैंने कवर अप करने की कोशिश की है पर फिर भी ये प्रॉपरली कवर अप नहीं हुआ है। सो, यही होता है जब आप प्री प्लान करके नहीं चलते हैं, जब आप ध्यान नहीं देते हैं। तो make sure whenever you are doing tone and tone colour, so आप पैचेस अवॉइड करें, आप अपना जो शेड है उसको दो शेड लाइटर या डार्कर रखें। होपफुली आपने इस वीडियो से कुछ सीखा होगा। ये बहुत ही शॉर्ट वीडियो है पर बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है मेरे हिसाब से। So please do like, share and subscribe. Thank you so much.